राम राम मेरे किसान भाईयों सौ आगे थे आप सभी का हमारे चैनल पर आज हम बात करेंगे अपनी मुंग की खेती के बारे में कि हमने कितनी तारीक कुछ की बोनी की थी किस तरीके से की थी पानी लगे हैं इसमें अभी तक कितनी बार दबा लगाई है कि इसकी अभी तक लागात आई है और अभी आप ग्रोद देखिए इसकी आप एक फोधे में कितने सारी फली आई हुएं गुच्छे की तरह इसे देख के तो लग रहा है कि इसकी पैदावार एक खुंटल से उप पर जाएगी भारान कथाल है सम्राच जो कि हमने 10 को इसकी बोनिंग एती छिटका विधी से बीज़्दर कि बात करें थो 25 कजी एक भी गम है एक भी कमीच जालेज डिशम सब सम्राट सम्राट कितनी तारी को बोनी की थी आपने से दस मार्च वो कौन सी तरीगे से सीड्रिल से चटका बेदी से लोली बखराई में ठेक दाई तो बखरादा हो तो पानी कितने लग गए इसमें अभी तो बैसे हमने ऊपर बंब आगा तो फिरी तास लगा तो नहीं द कितने दन पर हर्द में लगाई पहलो पानी पच्चेशत दिन में हर्ड रद कि महां फिर दूसरा पानी पच्चे दूसरी कब लगाई दिया लगाई तब फलिया चटक ने बाद लगाई दूसरी कब लगाई तब खात कितने लगाई आप में खात कुछ नहीं बहुताम ये पी ये गोरी दैती तो फ्रू में पहले पानी में डी एपी अचा मूं के साथ किसान बाईयों दादा का कहना है कि पहला पानी हमें बोनी के बाद 25 दिन में लगाना है ये इसलिए क्योंकि भारी मिट्टी में पानी लेट लगता है और दूसरा पानी भी हमें 25 दिन में लगाना है अब बात करें स्प्रे की कीट ना सकी तो पहला स्प्रे हमें 8 से 10 दिन में करना है जब मुव में दो पत्तियां हों क्योंकि उस टाम पत्ते काटने वाला एक केड़ा लगता है और बात करें दूसरे स्प्रे की दूसरे स्प्रे हमें करना है जब फली थोड़ी निकाल आएं अब बात करते हैं खात की तो इसमें बहाई के टाइम छिटका विदी से 10 किलो पर भीगा डीएपी को लगाया है इसके लाबस में कोई भी यूरिया कोई भी बर्दक का इस्तमाल नहीं किया जाया है अगर आपकी फसल कम जो रहें तो आप बर्दक का स्तमाल कर सकते हैं तो कर दो आपकी तो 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 आपकी तो